Hello everyone, welcome back to magical life motivation. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। दुआ करता हूँ आप अपनी ज़िंदगी में खुश होंगे, हैप्पी रहने की कोशिश करते होंगे, पॉजिटिव सोचते होंगे, क्योंकि जब आप पॉजिटिव सोचते हैं, जब आप सकारात्मक सोचते हैं, तो वो चीज़ें आप अट्रैक्ट करते हैं अपनी ज़िंदगी में और आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाती है। क्योंकि दुख तो आता है लेकिन हमेशा के लिए नहीं रहता है, तो आपको खुश रहने की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए और विश्वास रखना चाहिए यूनिवर्स के ऊपर कि अगर पहला वक्त अच्छा था तो आगे भी वक्त अच्छा होगा, अभी बुरा वक्त हो सकता है। ज़्यादा करके हम इस candle wax reading में जानने की कोशिश करेंगे कि अगर आपने आपके लव लाइफ में कोई कोई भी प्रॉब्लम है, आ, आपके पार्टनर के साथ no contact सिचुएशन है या ब्लॉक सिचुएशन, या आपको लगता है कि प्यार कम हुआ है आपके रिश्ते में, पहले पर्सन आपके पार्टनर बहुत अच्छे से बात करते थे या बर्ताव बहुत अच्छा था, अभी बदल गया, तो आप जानना चाहते हैं, या फिर आप परेशान हैं, लव लाइफ में कुछ भी सही नहीं हो रहा है, तो ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पर्सन के स्वभाव में, उनकी सोच में क्या बदलाव आया है, आपको लेकर वो क्या सोच रहे हैं, current feelings और नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके पार्टनर का, आपके पर्सन का। चाहे आप सिंगल हैं और रिश्ते में हैं, चाहे आप मैरिड हैं और किसी रिश्ते में हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। साथ ही साथ सभी राशि वालों के लिए रीडिंग होता है, टाइमलेस भी होता है, जब भी देखेंगे उस दिन के लिए आपके लिए एनर्जी जरूर होगी। साथ ही साथ सब कुछ अपने ऊपर मत लीजिए क्योंकि जनरल है तो सबकी एनर्जी यहाँ पर इस रीडिंग में रिफ्लेक्ट जरूर होगी। तो चलिए जल्दी से कैंडल को लाइट करते हैं। अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए, उनको याद करना बहुत ज़रूरी है। उनका नाम लीजिए और उनका चेहरा याद कीजिए। तीन से सात बार कम से कम फ्लेम के ऊपर देखकर अपने पार्टनर का नाम लीजिए और चेहरा याद कीजिए। यूनिवर्स से प्रे कीजिए कि आपको एक्यूरेट गाइडेंस मिले और जानते हैं कि आज इस वक्त आपके पर्सन, आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है, इनकी डीप इमोशंस आपको लेकर क्या है, इस रिश्ते के बारे में वो क्या सोच रहे हैं। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, आर्क एंजल माइकल मुझे प्लीज़ गाइड करें, यूनिवर्स एंड डिवाइन मुझे प्लीज़ गाइड करें। जितने भी व्यूवर्स अब इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन की आज क्या फीलिंग्स है। यहाँ पर मुझे ये लगता है जैसे कि आपके पर्सन ना बहुत ज़्यादा सीरियस हो रहे हैं इस रिश्ते को लेकर। इनकी फीलिंग्स, इनकी थॉट्स ऐसा है ना कि अचानक जैसे इंसान नींद से जाग जाता है और रियलिटी चेक उसको मिलता है, उस टाइप का है। मतलब अभी तक ये वक्त बर्बाद किया है इस पर्सन ने आपको अवॉइड करके, आपको इग्नोर करके, लेकिन आज ये पर्सन की ऐसी फीलिंग्स है ना कि जैसे कि आपकी तरफ आना है, बहुत ज़्यादा चाहत यहाँ पर उनकी दिखाई देते कि वो फीलिंग्स है आपके लिए कि आपसे मिलना है, या फिर पहले जैसे कि उनको अचानक जैसे कि हो सकता है ना कि गहरी नींद में थे पर्सन और जाग गए और असलियत उनके सामने आ गई कि आप नहीं हो।
ये उनके लिए आज शॉकिंग लग रहा है, मतलब अचानक आपको आपकी याद आना या फिर अचानक आपकी एनर्जी के साथ कनेक्ट हो जाना या फिर अचानक इनको लगना कि मैंने ऐसा क्यों किया, मैंने ये रिश्ता क्यों तोड़ा जिसमें मुझे खुशी मिली थी, जिसमें मुझे सुख था, जिसमें मुझे सुख शांति मिल रही थी, या फिर जिसमें जैसे कि कोई तकलीफ नहीं थी इस रिश्ते में, पार्टनर को कुछ भी तकलीफ नहीं थी। आपने उनको हमेशा जो भी किया है उनको खुश रखने के लिए किया है और आज वो आप उस चीज़ को याद कर रहे हैं, बहुत मिस कर रहे हैं कि ऐसा सोच रहे हैं ना आपके पार्टनर, उनकी फीलिंग्स कि जब उनके साथ कोई भी नहीं था तो आप थे, जब कोई भी उनको नहीं पूछता था कि तुम कैसे हो उस वक्त आप थे, जब इनको कुछ भी प्रॉब्लम था तो आपने सहारा दिया, आपने साथ दिया। और आज जब आपको ज़रूरत है या आप जैसे कि इंतज़ार कर करके थक चुके हैं तो ये पर्सन अपनी मर्जी से आपको अवॉइड कर रहे हैं और अपनी मर्जी से अभी वापस आना चाहते हैं, जो कि मुझे ऐसा लगता है ना कि एक तरीके से आप नहीं चाहते, मतलब ऐसा कुछ नहीं चाहते। इसमें इक्वल गिव एंड टेक होना चाहिए इस रिश्ते में या किसी भी रिश्ते में, तभी रिश्ता टिकता है, तभी रिश्ता आगे बढ़ता है। अगर इक्वल गिव एंड टेक नहीं है और आपको इंतज़ार करना पड़ता है किसी से बात करने के लिए, किसी की मैसेज आएगी, कोई आपको फ़ोन करेगा और फिर याद करके आपके आंखों में आंसू आते हैं, तो मुझे लगता है वो टॉक्सिक रिश्ता धीरे धीरे हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर नहीं समझ रहे हैं आपके पार्टनर आपके प्यार को और उसकी वजह से आपको तकलीफ होती है, क्योंकि टेंशन बढ़ रहा है आपका, कम नहीं हो रहा है। तो मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि आपका जो एनर्जी, आपकी जो मिसिंग एनर्जी है या फिर आपके जो आंसू है, उनकी कीमत पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर को चुकानी पड़ रही है, कि आज वो अचानक आपको फील कर पा रहे हैं या फिर आपकी कमी को महसूस कर रहे हैं, आपके जैसे कि आपके साथ जो बर्ताव किया इस पर्सन ने, बुरा बर्ताव, तो वो गिल्टी भी फील कर रहे हैं। आज आपको जैसे कि अभी तक आपको ज़रूरत थी इस पर्सन की, आप वेट कर रहे थे कि आपके उनका फ़ोन आएगा, मैसेज आएगी या फिर से हमारा जैसे पहले जैसा रिश्ता होगा। अब हो सकता है आपने बहुत सारे रेमेडीज़ की, बहुत कुछ किया आपने, मंत्र का जाप किया, switch code, switch word use किया, लेकिन कुछ भी हुआ नहीं। क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी आपके पार्टनर की नेगेटिव थी। एनर्जी कनेक्ट कब होती है? जब दोनों तरफ से इक्वल एनर्जी फ्रीक्वेंसी हो, तभी वो मैच होती है, कनेक्ट होती है। तो वो कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी के साथ मैच ही नहीं हो रहा था। जहाँ आप मिस कर रहे थे, याद कर रहे थे, वो वहाँ पर बिंदास थे या उनको फील नहीं हो रहा था।
आप जैसे याद करके उनके लिए रोते थे वो नहीं रो रहे थे, लेकिन आज रो रहे हैं। आज उनकी एनर्जी ऐसी है ना कि उनको वो आपकी, आपके साथ बिताया हुआ वक्त हो सकता है याद आ रहा है। आपकी तस्वीरें अचानक देख ली, अचानक इनका मन किया कि आपके साथ बात करें, या अचानक इनको कुछ प्रॉब्लम हुआ है इनकी ज़िंदगी में और इनको लगता है कि आप हो या फिर आप ही हो जो उनको हेल्प कर सकते हैं, या आप ही हो जो मुसीबत से इनको हमेशा बचाए और अभी भी बचा सकते हो। तो इस टाइप की फीलिंग्स है पर्सन की। यहाँ पर भी मुझे मतलब ही दिखाई देता है आपके पर्सन का कि अभी तक जैसे कि ये फ़ायदा ही देख रहे थे आप, आपका, आपसे फ़ायदा ही लिया है या फ़ायदा उठाया आपका, ऐसा मुझे लगता है। और अभी भी उनकी वही मेंटेलिटी है, मतलब जब ज़रूरत पड़ती है ना इस पर्सन को तो बहुत ज़्यादा याद आती है, वरना ये अपनी मर्जी चलाते हैं बहुत ज़्यादा। यहाँ पर राशियों की बात करते हैं, जो राशि मुझे दिखाई देते हैं उसमें एरीज मेष राशि और लीवो सिंह राशि स्ट्रांग है। उसके बाद सैजिटेरियस धनु राशि, स्कॉर्पियो है वृश्चिक राशि, पाइसस मीन राशि, एफ लेटर यहाँ पर स्ट्रांगली रिफ्लेक्ट हो रहा है। फहर, फरहाद नाम हो सकता है या फिर फातिमा नाम हो सकता है। और नेक्स्ट मुझे यहाँ पर एस लेटर और आर लेटर स्ट्रांगली दिखाई दे रहे हैं। के लेटर भी मुझे यहाँ पर नजर आता है। ओ लेटर भी यहाँ पर है, ओ वाइस नाम हो सकता है। ए लेटर है यहाँ पर, आपके और आपके पार्टनर का पहला आ, नाम का पहला लेटर हो सकता है, ए हो सकता है। जे लेटर मुझे दिखाई देता है, यू लेटर, टी लेटर है, ये कुछ नाम के अक्षर हो सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है ना कि जो आपका सपना अधूरा रह गया या आपने सपना देखा था कि इस पर्सन के साथ आगे की ज़िंदगी हो, आपकी जो भी ज़िंदगी आगे की होगी वो आप मतलब जैसे कि इस पर्सन को अपना मान चुके थे, मतलब अगर होगी तो इसके साथ वरना किसी के साथ नहीं है, ऐसा आपके ख्याल जो है आज उनके ख्याल मुझे नजर आते हैं। यानी कि बुरी तरीके से मिसिंग एनर्जी आपके लिए, आपकी याद इस पर्सन को जैसे कि सता रही है रह रहकर, और ये पर्सन कोशिश तो कर रहे हैं कि आपको भुलाना है, अभी नहीं याद करना है, लेकिन क्या पता नहीं कि ये एनर्जी इनके साथ आपकी कनेक्ट हो रही है। और मुझे लगता है कि ये पॉजिटिव साइन है जहाँ पर रीयूनियन के चांसेस भी बनते हैं। आपके पार्टनर चाहते हैं आपके साथ रीयूनियन हो, ऐसा ही मुझे नजर आता है कि एक नया दिन, नई सुबह आपका इंतजार कर रहा है और वो जल्द आने वाला है दिन जिसका आपने इंतजार किया है।
अभी तक आपको लग रहा था कि आप, आपका सपना टूट गया, या फिर आपको लग रहा था कि ये पर्सन वापस नहीं आएंगे, ये आपके कार्मिक थे, ऐसा आपने सोचा होगा कि कार्मिक रिलेशनशिप था यार, ये तो मुझे धोखा देने के लिए या चीट करने के लिए आए थे मेरी ज़िंदगी में या आई थी, ऐसा आप सोच रहे हैं। तो ये नहीं, ये फिर से जुड़ता हुआ मुझे लगता है रिश्ता, बहुत ही स्ट्रांगली मुझे लगता है। जहाँ पर आप उम्मीद छोड़ देते हैं ना, वहीं पर भगवान का करिश्मा होता है, भगवान का मिरेकल होता है। तो ये एक मिरेकल होने वाला है। आप कह सकते हैं कि जैसे मैजिशियन का कार्ड है, मैजिक होने वाली है। मतलब जब आप उम्मीद बुरी तरीके से छोड़ देते हो कि शायद ये पर्सन मुझसे रिश्ता ही नहीं रखना चाहते, शायद ये पर्सन का मेरे से मन भर गया, और उसी वक्त पर्सन का कॉल आ जाना, मैसेज आ जाना कि आई मिस यू, तो ये आप सोचेंगे कैसा हो सकता है। कुछ इस तरीके से कुछ चीज़ें आपकी ज़िंदगी में होती हुई मुझे नजर आती है। नंबर दो आपके लिए लकी हो सकता है, नंबर टू या नंबर ट्वेंटी लकी हो सकता है, बर्थ डेट्स हो सकती है। नंबर नौ, उन्नीस नंबर या नौ नंबर हो सकता है, ट्वेंटी नाइन भी हो सकता है लकी नंबर। यहाँ पर नंबर बारह मुझे दिखाई देता है जो कि स्ट्रांगली हो सकता है। एंजल नंबर वन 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 मुझे आज दिखाई देता है स्ट्रांगली, तो ज़रूर आपको क्लेम करना चाहिए क्योंकि न्यू बिगनिंग है, नई शुरुआत आपकी ज़िंदगी में हो रही है और पार्टनर चाहते हैं आपके पर्सन, आपके क्रश, आपके जिसके आपने उनको लाइफ पार्टनर मान ही लिया है कि अगर होंगे तो यही होंगे, इनके साथ ही रिश्ता। यहाँ पर मुझे ये लगता है ना कि कोई बर्डन इस पर्सन का दूर होते हुए नजर आता है, यानी कि आपको, जैसे मैंने पहले भी कहा था कि एक गहरी नींद से उठकर पर्सन जाग जाते हैं ना, और उसको लगता है कि ये रियलिटी है, यानी कि आप नहीं हो, आपके साथ रिश्ता टूटा, आपको ब्लॉक किया, ये सब उनको लगता है कि सपना है, जैसे सपना, सपने से जाग जाना, उस टाइप की फीलिंग्स आज उनको लगती है। मतलब कहाँ पर वो थे और कहाँ पर उनको होना चाहिए था, मतलब ये रास्ता भूल गए या रास्ता गलत रास्ते पर गए पर्सन, ईगो एटीट्यूड में सब कुछ खत्म किया, ऐसा मुझे लगता है। दूरियां यहाँ पर ईगो एटीट्यूड के वजह से, और ये ना इस पर्सन को तकलीफ दे रहा है। मतलब दूरियां तो है, पर्सन ने ही, आपके पार्टनर ने क्रिएट की है, आप उनसे दूर नहीं जाना चाहते थे, आपने ब्लॉक नहीं किया है, उन्होंने आपको किया है हर जगह से ब्लॉक। और ये कहीं ना कहीं उन्होंने ना अपने आप के लिए जेल बना दी है, जैसे कि जेल के अंदर खड़े हैं वो, चारों साइड से ब्लॉक कर दिया। तो ये क्या है ना कि ये कनेक्ट करना चाहते हैं आपके साथ वापस, लेकिन इन्होंने खुद रास्ते बंद कर दिए अपने। जैसे कि होते हैं ना कि आप उनकी मंजिल हो और मंजिल की तरफ जाते हुए रास्ता इन्होंने खुद बंद कर दिया, इन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया, लेकिन आपका दिल का दरवाज़ा तो इनके लिए हमेशा खुला है, उनको पता है।
यस, न्यू ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है आपकी ज़िंदगी में, कुछ नया होने वाला है, कुछ नयापन होगा इस रिश्ते में और सरप्राइज भी आ रहा है आपके रास्ते में, आपकी ज़िंदगी में सरप्राइजेस आने वाले हैं। कुछ क्लैरिटी आपको मिलने वाली है। जैसे कि हमेशा शक था ना आपको किसी चीज़ को लेकर, तो उसकी क्लैरिटी आपको मिलने वाली है। कुछ चीज़ें कि आपको जैसे कि होते हैं ना, क्लैरिटी मिलेगी। कुछ कंफ्यूजन आपका था इस रिश्ते को लेकर, इस पर्सन को लेकर कि आपके साथ होते हुए भी क्या ये किसी और को पसंद करते हैं या फिर इनका रिश्ता किसी के साथ हो चुका है या आपसे छुपा रहे हैं। ऐसे अगर सवाल आपको आ रहे हैं तो इन सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं आपके पार्टनर की तरफ से। बहुत कुछ क्लियर होने वाला है। यहाँ पर मुझे एक डिवोर्सी और एक सिंगल ही मुझे स्ट्रांगली नजर आते हैं। डिवोर्सी है, डिवोर्सी हो सकते हैं या फिर अपने पार्टनर से शादीशुदा ज़िंदगी में सेपरेट रहते हैं और किसी के कांटेक्ट में आए, इस टाइप का रिश्ता यहाँ पर मुझे लगता है। कहीं पर घूमने जाने का प्लान हो सकता है आपका अचानक, या पार्टनर बना सकते हैं प्लान, या फिर दोनों घूमने जा सकते हो। या मुझे ऐसा लगता है कि ट्रैवल करके आ रहे, ट्रैवलिंग की एनर्जी आ रही है मुझे यहाँ पर कि आपके पार्टनर ट्रैवल करके आ रहे हैं, ऐसा भी लगता है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है। ये पर्सन ऐसा मुझे लगता है अप्रैल बॉर्न हो सकते हैं, अगस्त बॉर्न हो सकते हैं, दिसंबर बॉर्न हो सकते हैं, या फिर आपकी बर्थडे, आपका बर्थडे हो सकता है अप्रैल, अगस्त या दिसंबर, ऐसा ही लगता है मुझे। बहुत ही पॉजिटिविटी आ रही है आपके रिश्ते में। ऐसा मुझे लगता है कि वक्त बदलेगा, चीज़ें बदल रही हैं, कुछ चीज़ें जैसे कि आपको खुशखबरी मिलेगी, कुछ चीज़ें आपकी फेवर में काम करते हुए नजर आते हैं। ऐसा मुझे लगता है कि मैनिफेस्टेशन आपका काम कर रहा है। आपने उम्मीद नहीं हारी है, शायद आपको भरोसा था आपके प्यार के ऊपर कि अगर हमने इतना टाइम से एक दूसरे से बात की है, एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में है, एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड किया है, तो ये पर्सन आपको भुला नहीं सकती। एक उम्मीद आपके अंदर थी, वो कहीं ना कहीं अभी भी है। यस, ये पर्सन भी जानते हैं ना कि कभी भी वो आए, आप उनको जैसे कि आप इंतज़ार करोगे उनका, ऐसा वो मतलब बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है कि आप उनका इंतज़ार करते होंगे, आप उनके लिए रुके होंगे, या फिर आप उनके सिवा और किसी के साथ रिश्ता होने नहीं देंगे। ऐसा उनको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आत्मविश्वास है। कुछ tarot कार्ड से भी देख लेंगे कि क्या एनर्जी निकल कर आ रही है आज आपके लिए।
प्लीज़ पार्टनर को याद कीजिए, देखते हैं कि tarot कार्ड से आज क्या एनर्जी निकल कर आती है आपके लिए। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पार्टनर आज क्या सोच रहे हैं, एनर्जी क्या है और फ्यूचर एक्शन क्या होगा। देखा, जैसे कि मैंने कहा था ना कि पर्सन सोए हुए थे या बहुत ज़्यादा गहरी नींद से जागकर उनको अचानक महसूस होता है ना कि आप नहीं हो उनके साथ, या फिर आपको उन्होंने ब्लॉक कर दिया, या फिर नेगेटिव एनर्जी से अचानक पॉजिटिव एनर्जी में जाते हैं पर्सन, उनको लगता है ना कि गलती, अपनी गलती सामने आ जाती है, या फिर महसूस होने लगता है कि यार मैंने तो गलत किया। तो उस टाइप की एनर्जी है आपके पार्टनर की, जहाँ पर चारों साइड में थॉट्स, मतलब बहुत गहरी सोच में डूबे हुए पर्सन, और अभी इनको जैसा लगता है ना कि अगर इन्होंने एक्शन नहीं लिया तो आप तो निकल जाओगे उनके हाथ से, या फिर आपका रिश्ता किसी और के साथ हो जाएगा, और वो नहीं चाहते कि आप किसी और के हो जाएं। मतलब बहुत ज़्यादा पॉजेसिव टाइप का, और फियर और वरीज है यहाँ पर, मतलब डर सा लगता है अचानक पर्सन को कि आप नहीं हो, आप चले गए, या फिर आपको उन्होंने खुद से जैसे कि गवा दिया, ये कहीं ना कहीं वो फील कर पा रहे। यस, देखिए सोर्स की एनर्जी, मतलब थॉट्स, इनकी सोच है ना, मुझे लगता है कि एक तो ये शक करते होंगे आपके ऊपर, हमेशा नेगेटिव सोचते होंगे आपके बारे में, या फिर जैसे कि आप कुछ अच्छा भी करते हो ना, ये पर्सन उल्टा पुल्टा आपको कुछ ना कुछ बोलकर जैसे कि आपको हर्ट करने की कोशिश करते हैं। ये तो ओवर पॉजेसिवनेस मुझे लगता है पर्सन का, यानी कि आप अच्छा भी करते हैं तो भी डाउट है, अगर आप कुछ गलत भी करते हैं तो भी ये आपको डांटते हैं, मतलब कुछ समझ में आपके नहीं आता कि क्या यार हंड्रेड परसेंट यही है। देखिए यहाँ पर एट ऑफ सोर्ड्स, मतलब आपकी समझ में नहीं आता कि क्या करें। पार्टनर की तरफ से एनर्जी अगर देखी जाए तो ये इनका डिसीजन है कि मैं हूँ तुम्हारे ज़िंदगी में अभी भी, मैंने ये चैप्टर क्लोज नहीं किया है। वो कहना चाहते हैं आपको कि अगर तुम सोच रहे हो कि मैंने तुम्हें छोड़ दिया या मैंने तुम्हें ब्लॉक किया, इसका मतलब ये कि मैंने तुमको आ, हमेशा के लिए अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया, तो वैसा नहीं है। अभी भी मैं तुमको चाहता हूँ या चाहती हूँ, ऐसा वो कह रहे। लेकिन आ, मेरा ये स्वभाव है, मैंने अपनी सुधारने की कोशिश की है या अच्छा बनने की कोशिश की है तुम्हारे सामने, लेकिन मुझसे नहीं हुआ। ये भी वो कहना चाहते हैं आपको कि मैंने कोशिश तो की है कि मैं तुम्हारे जैसा बनूं या फिर तुम्हारे जैसा बनने की कोशिश करूं, यानी कि एडजस्ट या बैलेंस करने के, लेकिन पर्सन मुझे लगता है बहुत ज़्यादा एग्रेसिव या इनका गुस्सा बहुत तेज़ हो सकता है। यस, देखिए गुस्सा ही तेज़ है, किंग ऑफ वॉन्ड्स, यानी कि अपनी चलाते हैं बहुत ज़्यादा, हमेशा अपनी मर्जी से आपको ब्लॉक करते हैं, अपनी मर्जी से अनब्लॉक करते हैं। अनब्लॉक और ब्लॉक सिचुएशन बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। कभी भी देखो तो ये आपको मतलब पता है कि अभी ज़रा सा हो गया झगड़ा या ज़रा सा कुछ बात होगी तो ये ब्लॉक, तुरंत ब्लॉक। तो ये कुछ आपको डर सा लगता है इस रिश्ते में कि ये कब क्या एक्शन लेंगे या कब आपसे रूठेंगे या कब क्या करेंगे, मतलब कुछ समझ में नहीं आता। कभी कभार ये बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं तो कभी कभार ये कहते हैं आप, आपकी ज़रूरत नहीं है, मतलब ये थोड़ा सा कंफ्यूजन सिचुएशन। यस, आपके साथ जस्टिस होगा। जस्टिस का कार्ड मुझे कहता है कि पर्सन खुद आपको न्याय देने दिलाने वाले हैं या फिर आपके एफर्ट्स जो है ना वो वेस्ट नहीं गए। इस पर्सन के साथ आपने वक्त गुजारा, इस पर्सन से आपने प्यार किया। अगर आपको लगता है कि मैंने तो वेस्ट की ज़िंदगी के इतने सारे दिन इस पर्सन को देकर, ऐसा अगर आपको लगता है तो नो। जस्टिस यानी कि रीयूनियन का कार्ड है स्ट्रांगली ग्यारह नंबर आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए, पॉजिटिव कार्ड जहां पर न्याय होगा। यानी कि जो तकलीफ आपने झेली है, अगर आपको लगता है ना कि पार्टनर को कुछ तकलीफ नहीं है और मुझे तकलीफ हो रही है क्योंकि उन्होंने आपको ब्लॉक किया और उनके सिवा मुझे लगता है कि आप किसी से प्यार नहीं कर सकेंगे, ऐसा आपको लगता है, मतलब और कोई अच्छा रिश्ता भी आएगा तो आप रिश्ता तो निभाएंगे लेकिन प्यार नहीं कर सकेंगे। प्यार जो आपने किया है सिर्फ इस पर्सन से और किसी से आप नहीं कर सकेंगे, ये चीज आप जानते हैं। यस, ये पर्सन लौट कर आते हुए नजर आते हैं मुझे स्ट्रांगली। ये पर्सन आपकी फेवर में डिसीजन लेकर आपकी तरफ बढ़ते हुए कदम इनके मुझे नजर आते हैं। इनका डिसीजन हो चुका है, यानी कि आपके साथ रीयूनियन करना है, आपके साथ इनको आगे बढ़ना है। अभी अभी तक लगता है आपकी फीलिंग्स या जैसे कि आपसे थोड़े से दूर थे, आपसे दूरियां बहुत ज़्यादा थी, पर्सन ने क्रिएट की थी दूरियां, वो दूरियां मिटाना चाहते हैं। इनको अचानक जैसे कहते हैं ना कि आपकी बहुत ज़्यादा याद या मिसिंग एनर्जी आपकी बहुत ही ज़्यादा फील कर रहे हैं पर्सन। मैजिशियन, मैंने candle wax में भी कहा था कि मैजिशियन न्यू बिगिनिंग आ रही है आपकी ज़िंदगी में, जिसकी मैजिक होने वाली है, कुछ जादू होने वाला है अचानक। मतलब आपने विश्वास छोड़ दिया ना कि ये पर्सन की वापस आने की चांसेस कम है आपको लगते हैं, तो यस देखिए यहाँ पर रीयूनियन के चांसेस, टेन ऑफ पेंटिकल्स, सारी खुशियां वापस आपकी ज़िंदगी में आ रही। हो सकता है कि एक बुरा वक्त आपकी ज़िंदगी में था जो कि खत्म होने का टाइम अभी है और न्यू बिगनिंग का टाइम भी अभी है। तो क्लेम कीजिए नंबर वन को, नंबर टेन को, क्योंकि कंप्लीशन है। और यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक आप देख सकते हैं किंग ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि सारी खुशियां आपको देना चाहते हैं पर्सन। स्ट्रांगली मैनिफेस्टेशन आपका काम कर रहा है और ये पर्सन आपको हासिल करना चाहते हैं। इनकी आदत है कि जो इनको पसंद है ना उसे वो जाने नहीं देते अपनी ज़िंदगी से, और ये कहीं ना कहीं पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो यहाँ पर जो लकी नंबर्स आपके लिए आए हैं वो है चौदह नंबर के, यहाँ पर तीन कार्ड्स हैं। फोर्टीन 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 आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए। उसके बाद ग्यारह नंबर लकी है, बारह नंबर, दस, एक नंबर आपके लिए लकी है। राशि की बात करते हैं, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि और कुंभ राशि। उसके बाद जो राशि आई है लिब्रा स्ट्रांग है यानी कि तुला राशि, एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि।
उसके बाद है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, मकर राशि, वृषभ राशि और कन्या राशि। तो ये कुछ राशियां यहाँ पर आई हैं जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए। आज के रीडिंग में इतना ही। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.